Hello everyone, good afternoon, this is Ayush और आपका स्वागत है A2z Study SSC exams YouTube channel पे। This is the part of A2z Study official YouTube channel. हमारा जो मैराथन है वो 36 है एमटीएस और सीएचएसएल के लिए, और जो आपका एमसीक्यूज़ है वो है SET-24। ठीक है, हालांकि एसएससी के पेपर अब ख़त्म ही होने वाले हैं, लगभग तीन तीन दिन बाद ख़त्म हो जाएंगे एसएससी के, तो आपका उसके बाद से शुरू हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा गैप देके आपका शुरू हो जाएगा दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल का, है ना। थोड़ा सा मैं भूल गया था, है ना। दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल का आपका शुरू हो जाएगा, तो उसके लिए भी आप जिन्होंने जिन्होंने फॉर्म भरा है वो भी तैयार रहें। और प्लस सॉरी कि मैं क्लास नहीं ले पा रहा था, थोड़ा सा बिज़ी हूँ, और शायद अभी कल भी ऐसा हो सकता है कि मैं क्लास ना ले पाऊँ, और परसों परसों तो कंफर्म है कि मैं क्लास नहीं ले पाऊँगा, है ना। कल कंफर्म है, सॉरी कल कंफर्म है कि मैं क्लास नहीं ले पाऊँगा। कल आठ तारीख है ना, हाँ जी, कल कंफर्म है कि मैं आपकी क्लास नहीं ले पाऊँगा, है ना। तो आज तो आपकी क्लास हो गई है, रिकॉर्डेड क्लास चल रही है ये। ओके, चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। अब पूछा जा रहा है <clears throat> सॉरी एक मिनट, क्या पूछ रहे हैं कि इनमें से किस फोटोग्राफर ने green storm global photography award 2022 का तेरहवां संस्करण जीता है। ये करंट अफेयर से रिलेटेड है, और आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्वेश्चन कहाँ आता है। ऐसा क्वेश्चन एसएससी में ज़्यादातर करंट अफेयर से रिलेटेड ऐसे ही पूछे जाते हैं, कहीं से भी उठा के कुछ भी दे देते हैं, कुछ पता नहीं चलता क्या है। और ये फोटोग्राफी का है, तो एक बात याद रखना कि अगर इंडिया में किसी को मिला है तो पक्का ये पूछा जाएगा, और ये मिला है मोहम्मद रेज़ा मासोएमी को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो। अब राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है, इन्होंने मार्च 2022 में राष्ट्रपति भवन में 2022 के लिए कितने पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री पुरस्कार प्रदान करें हैं? क्या करें? पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री अवार्ड्स फॉर 2022 एट राष्ट्रपति भवन इन मार्च 2022। तो कितने करे हैं? ये करे हैं चार, सत्रह और एक सौ सात, है ना। चार किसके लिए? पद्म विभूषण के लिए, सत्रह किसके लिए? पद्म भूषण के लिए, और एक सौ सात किसके लिए? पद्मश्री पुरस्कार के लिए। तो ये चीज़ याद रखिएगा। और आपका जो, चलिए और कुछ ज़्यादा खास बात है नहीं इसके बारे में, बस इतना ध्यान रखिए कितने बांटे गए थे। क्वेश्चन नंबर तीन, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 के अनुसार, बाईस, दो हज़ार बाईस की रिपोर्ट है, इस देश को लगातार पाँचवें वर्ष दुनिया का सबसे खुशहाल देश घोषित करा गया। मतलब पांच बार लगातार रहा है, तो कौन रहा है? फिनलैंड, फर्स्ट पोजीशन पे है, है ना। खुशहाल देश रहा है इनका फिफ्थ कंसेक्यूटिव ईयर के लिए। हैप्पीएस्ट कंट्री, इनका जो स्कोर रहा है वो सात पॉइंट आठ चार दो रहा है। डेनमार्क जो है अपनी सेकंड प्लेस पे है, डेनमार्क जो है ये सेकंड प्लेस पे है। और आइसलैंड स्विट्ज़रलैंड को पास कर चुका है, यानी अब ये थर्ड पे है, पहले थर्ड पे स्विट्ज़रलैंड था, यानी स्विट्ज़रलैंड अब फोर्थ पे हो गया है। यूनाइटेड स्टेट्स सत्रह पे है, जो यूएस है वो सत्रह पे है, और हमारा भारत जो है एक सौ छत्तीस पे है। यहाँ पे लिख देता हूँ इंडिया, है ना, यानी भारत एक सौ छत्तीस पे है। और अफ़गानिस्तान तो आ, मतलब दूसरा साल चल रहा है उनका, ये मान लीजिए अफ़गानिस्तान एकदम लास्ट में, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, है ना। आ, जितने भी वो हैं उन्हें हम एक तरह से मानिए आतंकवादी कह सकते हैं, और कुछ तो कह भी नहीं सकते। सबसे दुख दुखद कंट्री है, दुखद देश के नाम से इन्हें जाना जा रहा है दो साल से, दो साल हो गए हैं। और क्यों हो रहा है ये सब आपको भी मालूम है। क्वेश्चन नंबर चार, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 के अनुसार, सॉरी यहाँ पे ट्रांसलेशन गलत लग गई है, है ना, यहाँ पे जो है ट्रांसलेशन गलत लग गई है, इसको छोड़ दीजिए, इसको छोड़ दीजिए, मैं इधर समझा देता हूँ। इसमें लिखा है कि सिल्वर मेडल, यानी जो सिल्वर मेडल होता है, एक मिनट में आपको पूरा हिंदी में ही समझा देता हूँ। मार्च 2022 में किसने जर्मन ओपन 2022 में रजत, हाँ रजत पदक जीता है? तो किसने जीता है? लक्ष्य सेन ने। किसने जीता है? लक्ष्य सेन ने। याद रखना, मार्च 2022 में किसने जर्मन ओपन 2022 में रजत पदक जीता है, ठीक है। ये जर्मन ओपन, फ्रेंच ओपन और स्पेन ओपन, ये सब जितने भी होते हैं सारे टेनिस के पार्ट होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में से किस किसे मार्च 2022 में दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति के रूप में जो है चुना गया है? दक्षिण यानी South Korea, okay, South Korea के रूप में किसे चुना गया है इस बार? इस बार चुना गया है आपका युक सुक योल को, है ना। किसको चुना किसको चुना गया है? यून सुक योल को। साउथ कोरिया में यून सुक योल इलेक्ट हुए हैं। यून सुक ने पहले जो थे ली जे म्यूंग, इनको हराया है, है ना। बहुत प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए थे जो 9 मार्च 2022 में, उसमें अब जो यून है ये पाँच साल तक का टर्म करेंगे, ओके, और ये मून जे इन को रिप्लेस कर देंगे जो 2017 में पहले थे, यानी पहले यहाँ के थे। और प्रेसिडेंट कौन है? मून जे इन। अभी प्रेजेंट टाइम में तो मून जे इन ही है, ठीक है। अभी हट जाएंगे तब उसके बाद जो है यून सुक योल आएंगे, लेकिन प्रेसिडेंट पे अभी मून जे इन है, ठीक है। अब न्यू प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं तो वहाँ पे आपको लगाना है यून सुक योल। करेंसी क्या है? साउथ कोरियन वॉन, और क्या है? सियोल, कैपिटल है इसका, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। कौन सा शहर सात से नौ मार्च 2022 तक imagining India at the rate दो हज़ार सैंतालीस थ्रू इनोवेशन विषय वस्तु पर तीन दिवसीय संग, जो संगोष्ठी की मेजबानी करेगा? कौन करेगा? चेन्नई करेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात।
राजस्व जो है आपका पर्याप्त और गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियों यानी एनडीसीआर जो होता है उसको कुल व्यय के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है। इसमें ज़्यादा कुछ आप जाने ना तो ही सही है। फिस्कल डिफेक्ट इकोनॉमी का, नॉर्मल इकोनॉमी का क्वेश्चन है, ठीक है, नॉर्मल इकोनॉमी का क्वेश्चन। और इसके ऐसे इकोनॉमी के क्वेश्चन आपको मुश्किल से दो या तीन देखने को मिलेंगे, वो मैं करवाई देता हूँ आपको, तो ज़्यादा इसमें डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादातर आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, ये तीन सब्जेक्ट हैं, इसमें पकड़ बनाइए। करंट अफेयर्स मैं आपको इसी में करवा देता हूँ, और आपके करंट अफेयर्स के बारे में थोड़ा सा मतलब टीम में डिस्कशन चल रहा है, आपका करंट अफेयर्स का कुछ करवाते हैं, ठीक है, करंट अफेयर्स का आपका थोड़ा सा कुछ करवाते हैं। अब कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राजा के शासनकाल में बनवाया गया था? तो ये बनवाया गया था किसके काल में? नरसिंह जो देव, नरसिंह देव थे प्रथम, है ना, उनके शासनकाल में बनवाया गया था, सबको मालूम है। ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी के थे, यानी पूर्वी गंगा वंशज के। और किसके लिए बनवाया था? सन गॉड के लिए, सबको मालूम है ना, तभी तो इसका नाम सन कोणार्क टेम्पल है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ। अब आ, मैंने आपको बताया था दही के निर्माण के लिए कौन सा जीवाणु जिम्मेदार है, तो कौन सा है? लैक्टो। यहाँ पे सारे देखिए दिक्कत क्या है ना, एक को छोड़ के बैसिलस रेडिकोला, इसको छोड़ के सारे वही हैं, लैक्टिक एसिड, लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस। लेकिन अगर आप यहाँ देखिए तो ये गलत है, क्योंकि जो दही का बैक्टीरिया होता है उसे बोलते हैं लैक्टोबैसिलस। तो यहाँ पे आप इन दोनों में कंफ्यूज होंगे, तो इन दोनों में भी नहीं होना है। और कोई एसिड नहीं है, दही खट्टी होती है, खट्टी होती है मतलब अम्ल होगा, एसिड का मतलब क्या होता है? अम्ल, एसिडोफिलस। तो ये है इसका सही आंसर, क्या है? लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस, ठीक है, ये इसका आंसर है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान से याद रखिए। क्वेश्चन नंबर दस, भारत में ममलूक वंश का संस्थापक कौन था? कौन था? <clears throat> सॉरी, कुतुबुद्दीन ऐबक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किस भारतीय प्रधानमंत्री ने तेलुगु महाकाव्य उपन्यास का हिंदी में अनुवाद किया जिसे सहस्रफन जो है नाम दिया गया था? तो किसको दिया गया था? पीवी नरसिम्हा राव जो थे, है ना, ये नाम दिया, जो इन्होंने तेलुगु नोवेल थी उसको नाम चेंज करके सहस्र प्लान इन्होंने दिया था, सहस्र फन। क्वेश्चन नंबर बारह, इकतीस दिसंबर 2021 को भारतीय तटरक्षक बल के चौबीसवें प्रमुख के रूप में किसने पदभार ग्रहण करा? तो किसने करा? वी एस पठानिया ने। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तेरह, अलीवर्दी खान जो है ये कहाँ के नवाब है? तो ये हैं बंगाल के नवाब। कहाँ के नवाब है? बंगाल के नवाब। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर चौदह, अब इनमें से कौन सा उपकरण विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना पर आधारित है?
विद्युत चुंबकीय यानी फेनोमेना ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, तो कौन सा है? जनरेटर है, है ना। जनरेटर में क्या होता है? जनरेटर जब उसका मैग्नेट अपोजिट साइड घूमता है, जब उसका मोटर जो है रोटेशनल अपोजिट साइड हो जाता है, वो अपोजिट साइड घूमता है, जो चुंबक होती है वो बिजली जनरेट करती है। वो इतने हाई लेवल पे होता है कि वो घर तीन तीन घर की बिजलियाँ चला सकती है इकट्ठे ही। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक चीज़ याद रखना, इन्वर्टर और जनरेटर में फ़र्क होता है। इन्वर्टर आपका बैटरी से चलता है, बैटरी कभी भी हैवी चीज़ें नहीं चला सकती, लेकिन जनरेटर यहाँ तक कि एसी, फ्रिज ये सब भी चला सकता है, तो ये चीज़ याद रखना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, kidney failure is treated periodically on a kidney machine, process is known as haemodialysis. ये बात है, डायलिसिस ही तो बोलते हैं ना किडनी। ये देखो डायलिसिस आया, देखते ही आंसर लगा दिया, हेमोपेमो छोड़ो, क्या करना है हेमोपेमो का। क्वेश्चन नंबर सोलह, हाँ बस पूछा जाए तो पूरा नाम बताना है हेमोडायलिसिस, ऐसा नहीं कि हाँ भाई आयुष सर ने बोला तो छोड़ो क्या करना है हेमोपेमो का बोल दिया किसी के सामने, बेइज्जती और करवा दोगे। निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत के साथ भूमि सीमा साझा नहीं करता है? कौन नहीं करता है? साइज एकदम सही बात है, श्रीलंका है ना, ऐसे करके भारत है। फिर आ, मतलब थोड़ा सा भारत का ड्राइंग मैंने गलत बना दिया, आता नहीं है मुझे, कोई बात नहीं। यहाँ पे श्रीलंका बना देते हैं, यहाँ से ऐसे करके वो जो टूटी टूटी लाइन है, है ना, क्या है वो राम सेतु है। फिर यहाँ से थोड़ा सा जो भारत का एंड पॉइंट है एकदम वहाँ से जुड़ी हुई है ऐसे ऐसे करके, है ना। लेकिन बाउंड्री तो शेयर नहीं करती है, मिली हुई है पर बाउंड्री शेयर नहीं करती है, तो इसलिए ये क्या है, गलत है। श्रीलंका जो है हमारे साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता, नेपाल करता है, पाकिस्तान करता है, भूटान करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा था, देखते ही आंसर। इसमें तो कोई सोचे ना पाँच सेकंड के लिए भी तो उसको तो इतना मतलब क्या ही बोलो अब। उन्नीस सौ पैंसठ के जो इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई होती है उसमें बोला था, था कि जो हमारे जवान थे उनका थोड़ा सा जो मनोबल है वो तगड़ा हो सके और किसानों का भी हो सके, क्योंकि उस टाइम ग्रेट फेमाइन भी आया था, आपको याद होगा ना जब आ, ये सब हुआ था, तो बहुत मतलब क्या कहें, भारत बहुत एकदम गंभीर हालत से निकला है, लेकिन आज भी चमक रहा है, बहुत अच्छी बात है। दिल्ली सल्तनत की प्रथम और अंतिम महिला आ, कौन थी? रजिया सुल्तान, है ना। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राज्य विधानमंडल की बैठक आयोजित करने के लिए कोरम होता है, ये गणपूर्ति से हिंदी में कहते हैं, ये क्या है? तो ये है कि जो दस सदस्य होते हैं, जो दस सदस्य होते हैं या फिर आ, या कुल सदस्य का दसवां हिस्सा जो भी अधिक हो उसको कहते हैं कोरम। ये मीटिंग होती है।
तो क्वार्टिजाइट इज़ अ, क्वार्टिजाइट क्या होता है? क्वार्टिजाइट क्या होता है? एक रॉक होता है, मेटामॉर्फिक होता है ना, कायांतरित होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में से कौन एक उड़ान रहित पक्षी है? उड़ान नहीं भर सकता, कौन है? कीवी है। एक बार को मुर्गा थोड़ा सा ऊपर चला भी जाएगा, मुझे यहाँ पे बताऊँ कंफ्यूजिंग करने वाला पॉइंट है, यहाँ पे है कंफ्यूजिंग करने वाला पॉइंट। सबको पता है मुर्गी भी नहीं उड़ती है, है ना, लेकिन मुर्गी ना आपका पाँच से पाँच मीटर तक ऊपर जा सकती है, कीवी उड़ ही नहीं पाती है, कीवी उड़ ही नहीं पाती है, इसलिए इसका आंसर ये होगा, जो मुर्गी है आपकी ना वो भी उड़ जाती है। और ये न्यूजीलैंड में पाई जाती है, सबको मालूम है, है ना, न्यूजीलैंड की। और न्यूजीलैंड की तो ये आपका जैसे यहाँ का मोर है नेशनल पंछी, वैसे ही वहाँ का भी है नेशनल पक्षी जो है, राष्ट्र पक्षी वहाँ का न्यूजीलैंड का क्या है? कीवी। सोलह सौ सत्तावन में किस मुगल राजकुमार ने उपनिषदों को फारसी में बदल दिया? तो किस दारा शिकोह ने करा था, दारा शिकोह ने करा था। संस्कृत से पर्शियन में, क्योंकि संस्कृत लिखी थी, संस्कृत और किसी को तो समझ में आएगी नहीं जो मतलब बहुत पहले की नहीं है। अब जो आ, ये हमारी डायनेस्टी है, हमारा जो वंशज है वो काफ़ी पहले का है, दुनिया में सबसे पहले आया था, है ना, सबसे पहले जो है बहुत पुराना है, एकदम पुराना है, जिसे कहते हैं दुनिया, दुनिया ने माना है, दुनिया ने जहाँ जहाँ मतलब ढूंढा है, परखा है, किताबें पढ़ी हैं, वहाँ पे सबसे पहले क्या थी? हमारी भाषा थी, है ना, संस्कृत। या संस्कृत के बाद देवनागरी के बाद हिंदी आई थी, प्राकृत भी भाषा थी हमारी। तो संस्कृत से उन्होंने पर्शियन में करा कि वो पढ़ पाए, क्योंकि संस्कृत उनको नहीं पढ़नी आती, ना उनकी वो भाषा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, ये किसने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा? तो ये बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा था। एकदम मस्त है एकदम, है ना, इसको तो क्या ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। बाल गंगाधर तिलक हो गए, सरदार वल्लभ भाई पटेल हो गए, लाल बहादुर शास्त्री हो गए, चेत भगत सिंह हो गए, चंद्रशेखर आज़ाद हो गए, इन सब चीज़ों को तो सोचने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। किस वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने सापेक्षता के सिद्धांत का प्रस्ताव रखा था? किसने रखा था? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने। चलिए आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय खाद्य निगम की भूमिका नहीं है? नहीं है, कौन सी नहीं है? Making laws related to agriculture credit and indebtedness, कृषि ऋण को ऋणग्रस्तता से संबंधित कानून बनाना, क्योंकि ये रूरल एंड अर्बन का है, मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स में फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन है और कुछ भी नहीं है। ये रूरल एंड अर्बन का आ जाता है, जो किसान वाला आता है ना, ये उनका आ जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर, हाँ इसको लाइक कर दीजिए, ओके, इसको लाइक कर दीजिए वीडियो को, और ज़रूर करिएगा लाइक। एक बार होमवर्क, जो आपको होमवर्क तो दिया नहीं, अगर कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा, और वीडियो कम से कम ये तो बता दीजिए कि वीडियो आपको कैसी लगी, कोई सुधार कुछ करना ये तो बता ही दीजिएगा, जितने भी लोग देखते हैं आप लोग। एक बार शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए, कर रखा होगा अगर कोई न्यू स्टूडेंट है तो उसके लिए, और टेलीग्राम पे कोई चल रहा है तो उसे अटेम्प्ट करें, और बहुत गलत आंसर आते हैं टेलीग्राम पे। हालांकि मैंने उन्हें क्वेश्चन पढ़ा रखे हैं और वही क्वेश्चन पेपर में आएंगे, लेकिन फिर भी इतने गलत आंसर आते हैं कि कभी-कभी गुस्सा आता है देख के, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। ये भी नहीं थोड़ा मोड़ा गुस्सा, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, है ना। और इंडियन कोस्ट गार्ड की क्लास शुरू हो गई है, मैं भी थोड़ी देर में जीके वहाँ पे पढ़ाना शुरू कर दूंगा। साइंस और जीके मेरा ही है सब्जेक्ट, ठीक है। और जितने भी कोस्ट गार्ड के बच्चे हैं उनके लिए है ये, एसएससी चैनल पे मैं कह देता हूँ, और बाकी एसएससी के लिए भी होगा। और हम टीम इकट्ठा कर रहे हैं क्योंकि हम दो या फिर तीन टीचर से पूरी टीम नहीं चल पाएगी, है ना। और टीम चाहिए हमें, और टीचर भी चाहिए सेकंड फेज़ के लिए, जैसे कि कोस्ट गार्ड के सेकंड फेज़ के लिए होता है, सब धीरज सर ने बताया होगा आपको, है ना। चलिए तब तक के लिए आगे बढ़ते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।